हाय फ्रेंड्स, मैं हूं सौरभ पाठक। दोस्तों, आज मैं आपको ब्रीफ करूंगा सीपीके ब्लड टेस्ट के बारे में। सीपीके क्या है? सीपीके का फुल फॉर्म है क्रिएटिन फॉस्फोकाइनेज। दरअसल यह एक एंजाइम है जो दिल, दिमाग और मांसपेशियों में पाया जाता है। CPK Test क्यों किया जाता है? CPK Test सीपीके की ब्लड में कितनी मात्रा मौजूद है इसे जानने के लिए किया जाता है। सीपीके की नॉर्मल रेंज क्या होती है? सीपीके की नॉर्मल रेंज 60 से लेकर 174 इंटरनेशनल यूनिट्स पर लीटर हो सकती है। वह कौन-कौन सी कंडीशंस हैं जिसमें सीपीके का लेवल बढ़ सकता है? दिल, दिमाग और मांसपेशियों की बीमारियों में सीपीके का लेवल बढ़ सकता है। इसके अलावा यदि किसी एक्सीडेंट में मसल कुचले गए हों, उस केस में भी सीपीके बढ़ सकता है। क्या नॉर्मल कंडीशंस में भी सीपीके बढ़ सकता है? यस, बिल्कुल। जैसे यदि आपने ज़्यादा एक्सरसाइज कर दिया तब भी सीपीके बढ़ सकता है। यदि रिसेंट में आपकी कोई सर्जरी हुई है उस केस में भी सीपीके बढ़ सकता है। या किसी ने बहुत ज़्यादा इंजेक्शन ले लिया उस केस में भी सीपीके बढ़ सकता है। सो फ्रेंड्स, ये मैंने ब्रीफ किया है सीपीके के बारे में। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि यह महत्वपूर्ण जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और फ्रेंड्स, अंततः एक और रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल हेल्थ सीरीज को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.